हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि a plus b ka whole square पर जो प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। देखिए, इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि a plus b ka whole square का फार्मूला क्या होता है। देखिए, इसका फार्मूला होता है a square plus two a b plus b square. आपको देखिए इसी फार्मूला पर इस प्रश्न को हल करना है। यानी देखिए जो शुरू वाला संख्या होगा वह काम करेगा ए का, और यह देखिए बाद वाला जो संख्या होगा यह काम करेगा बी का। यानी देखिए जहाँ जहाँ पर ए है वहाँ वहाँ पर छः रखेंगे, और जहाँ जहाँ पर बी है वहाँ वहाँ पर चार को रखेंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहले है ए का स्क्वायर, ए का मान छः है तो यहाँ पर लिखेंगे छः का स्क्वायर। अब देखिए प्लस में है दो। देखिए ए बी जो होता है वह होता है गुना में, तो देखिए हम लोग गुना में लिखेंगे सबसे पहले ए का मान, यहाँ पर देखिए छः, इसके बाद देखिए गुना में लिखेंगे बी का मान, बी का मान देखिए यहाँ पर है चार, अंत में देखिए प्लस में है बी का स्क्वायर, बी का मान है चार और इसका हम लोग स्क्वायर को लिखेंगे। अब देखिए जहाँ जहाँ पर भी स्क्वायर है इसको हम लोग सबसे पहले हल करेंगे। छः का स्क्वायर जो होता है वह होता है छत्तीस, इधर में जो भी संख्या है इसको हम लोग इसी तरह से लिखेंगे। अंत में देखिए है चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर होता है सोलह। अब देखिए हम लोग यहाँ पर छत्तीस को लिखेंगे, दो से गुना छः में करें तो यह हो जाएगा बारह, बारह से गुना चार में करें तो यह हो जाएगा अड़तालीस। यहाँ पर देखिए प्लस में है सोलह। यहाँ पर देखिए जो भी संख्या है सभी संख्या को आपस में जोड़ेंगे, यानी देखिए छः और आठ को जोड़े तो यह हो जाएगा चौदह, चौदह और छः को जोड़े तो यह होगा बीस का जीरो, दो हो जाएगा हासिल। एक और चार को जोड़े तो यह हो जाएगा पाँच, पाँच और तीन को जोड़े तो यह हो जाएगा आठ, आठ यहाँ पर देखिए दो हासिल था तो यह हो जाएगा दस। यानी देखिए संख्याओं को जोड़ने पर यह आ रहा है सौ। देखिए यह जो तरीका है यह फार्मूला के तरीका से इसी प्रश्न को आप शॉर्टकट तरीके से भी बना सकते हैं। जैसे देखिए आपको छः को और चार को जोड़ना है तो यह हो जाएगा दस, इसके घात में देखिए दो है तो यहाँ पर लिखेंगे दो को। अब देखिए हम लोग यहाँ पर दस का स्क्वायर को करेंगे, यानी दस का दो जगह गुना को करेंगे दस से गुना दस में करें तो यह हो जाएगा सौ। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि a plus b के whole square पर प्रश्नों को हल कैसे किया जाता है। दोस्तों, मैं आप लोग को एक question देता हूँ, उसको आपको हल करना है, लेकिन जो question होगा वह a plus b के whole square पर नहीं होगा, वह होगा a minus b का whole square पर। देखिए इसका फार्मूला होता है a square minus two a b plus b square. देखिए इस पर जो question दे रहा हूँ वह है पाँच माइनस दो का whole square. देखिए आपको इस प्रश्न को हल करना है और कमेंट में इसका आंसर को बताना है।